नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी को एक ऐसे चमत्कारी पौधे के बारे में बताऊंगा जिसकी जड़ लाखों रुपए का काम करती है। जी हाँ दोस्तों, इस चमत्कारी पौधे के द्वारा आप अपने सारे बिगड़े काम बना सकते हैं और इस पौधे के कई चमत्कारी तथा दिव्य तांत्रिक प्रयोग हैं और इसके बहुत सारे औषधीय फायदे भी हैं जो मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप सभी से अनुरोध है इस दिव्य चमत्कारी पौधे के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा मित्रों, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। यह पौधा बहुत ही दिव्य पौधा है, बहुत ही चमत्कारी पौधा है। दोस्तों, इस पौधे का नाम है केला। जी हाँ दोस्तों, यह जो पौधा है केले का पौधा है, आप सभी इसको जानते होंगे, लेकिन इसके जो चमत्कार हैं, जो इसके प्रयोग हैं, जो इसके उपाय हैं, आप लोग नहीं जानते होंगे। आपके लिए तो मात्र यह केवल एक केले का पौधा है, लेकिन दोस्तों तंत्र शास्त्र में केले के पौधे के बारे में बहुत ही सारी धारणाएं एवं चमत्कारी मान्यताएं हैं जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में केले के पौधे को भगवान विष्णु का अंश माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, और इसकी हर गुरुवार, हर बृहस्पतिवार को पूजा होती है। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों क्योंकि इसको ईश्वर का स्वरूप माना जाता है और दोस्तों यह बात सत्य भी है, ईश्वर संसार के हर कण में है, लेकिन दोस्तों जो केले का पौधा है इसको बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया जाता है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपने देखा होगा कि कई लोग जो है पुखराज, जी हाँ दोस्तों पुखराज पहनते हैं अपने कष्टों को दूर करने के लिए और अपने घर की नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए। और यह जो पुखराज होता है ना दोस्तों, एक लाख से लेकर के दो लाख रुपए तक का आता है। जी हाँ दोस्तों, जो पुखराज रतन होता है इसको जब लोग धारण करते हैं ज्योतिषी के अनुसार अपने हाथ में, तो दोस्तों इससे कई संकट दूर हो जाते हैं। इसकी कीमत एक लाख रुपए से लेकर के दो लाख रुपए होती है, लेकिन इस पुखराज रतन को हर इंसान नहीं खरीद सकता, यानी इसकी कीमत बहुत ज़्यादा है, यानी एक लाख से दो लाख तक की होती है और इससे ऊपर भी होती है पुखराज रतन की कीमत। लेकिन लेकिन दोस्तों मैं आपको ऐसा सरल और दिव्य उपाय बताऊंगा जिसके द्वारा आप पुखराज रतन के बराबर लाभ प्राप्त कर सकते हैं, उससे भी ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि यह एक बहुत ही ज़्यादा प्राकृतिक चीज़ है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आपको क्या करना है, यदि आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपका कोई भी कार्य सिद्ध नहीं हो पा रहा है, या फिर आप तंत्र क्षेत्र में हो, या फिर दोस्तों आपका जो कारोबार है वह कारोबार नहीं चल रहा है, आपको काम धंधा नहीं मिल रहा है, या फिर दोस्तों आपका जो माइंड है बहुत ही ज़्यादा एकदम अकेलापन महसूस कर रहा है, आप आपको चिंताओं ने घेर लिया है, आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, आपको दोस्तों समझ में नहीं आ रहा आप क्या करें क्या ना करें, मतलब आपको अंदर से जो है ना एक बोझ सा बना रहता है आपके दिमाग में। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ऐसी स्थिति में क्या करें कि जो मैं आपको उपाय बता रहा हूँ, जितने भी आपके बिगड़े काम हैं सभी बनेंगे। जो भी नकारात्मक ऊर्जा है घर में उसका भी नाश होगा और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा आएगी। और दोस्तों आपका मन हमेशा चिंता मुक्त रहेगा। चिंता रहेगी लेकिन हल्की फुल्की रहेगी, लेकिन दोस्तों चिंता पूरी तरह से तो नहीं जाएगी। इसके लिए आपको कुछ उपाय करना पड़ेगा जो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन ध्यान रखें दोस्तों, जो भी आप काम करेंगे, जो भी यह यह क्रिया करेंगे, आपको लाभ बहुत अच्छा मिलेगा और बहुत बढ़िया मिलने वाला है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वह उपाय क्या है। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको पुष्य नक्षत्र के दिन, जी हाँ दोस्तों, जिस दिन पुष्य नक्षत्र पड़े उस दिन आपको जो है मित्रों बृहस्पतिवार भी होना चाहिए उसी दिन, ठीक है। उस दिन उस दिन जा कर के दोस्तों यह क्रिया करनी है। लेकिन दोस्तों ध्यान दें, यहाँ पर आपको बृहस्पतिवार को जिस दिन पुष्य नक्षत्र हो उसके एक दिन पहले ही आपको एक काम कर लेना है। क्या काम करना है आपको? क्या करना है कि बुधवार को जाना है, यानी कि पुष्य नक्षत्र हो बृहस्पतिवार वाले दिन, उसके एक दिन पहले ही बुधवार को आपको जाना है केले के पौधे के पास, हल्दी चावल और एक लोटे में जल लेकर के जाना है। लोटा पीतल, तांबा, चांदी या स्टील का हो चलेगा, ठीक है। आपको लेकर के जाना है और साथ में एक लकड़ी भी ले जाना, नुकीली सी, ठीक है। और जा कर के जहाँ केले का पौधा है, यह क्रिया करते वक्त आपको कोई देखे ना, ठीक है दोस्तों। अगर देख भी लेता है तो कोई दिक्कत नहीं, पर आप मत देखना किसी को, ठीक है। आपको क्या करना है कि केले के पौधे के पास से जहाँ पर उसकी, जहाँ पर दोस्तों उस केले के पौधे की जड़ होती है ना, उसको थोड़ा सा हटा दीजिए वहाँ से, ठीक है। हटाने के पश्चात दोस्तों और थोड़ा सा खोद दीजिए मिट्टी, और जहाँ उसकी जड़ है ना वहाँ पर हल्दी चावल से ऐसे उस उसके ऊपर चढ़ा दीजिए, हल्दी चावल ऐसे लगा दीजिए। और उसके बाद जो है दोस्तों उसके ऊपर जल डाल दीजिए उसकी जड़ में, और प्रणाम करें, हे केले देवता मेरा प्रणाम स्वीकार करें, मैं आपको निमंत्रण देता हूँ, हे प्रकृति देवता, जिस भी मैं कार्य की सिद्धि के लिए आया हूँ आप कृपा करके मेरा कार्य सिद्ध करें, आपसे अनुरोध है, मैं आपसे विनती करता हूँ। और उसको प्रणाम करें, बोल देना कि मैं कल आपको इसी समय, जी हाँ दोस्तों आपको ये बोलना है कि मैं कल इसी समय सुबह आपको लेने आऊँगा, और प्रणाम करके आपको चले जाना। फिर आपको अगले सुबह बृहस्पतिवार को जिस दिन पुष्य नक्षत्र हो अगले सुबह जाना है उस केले के पौधे के पास, नुकीली लकड़ी लेनी, प्रणाम करना है कि प्रभु मैं आ गया, अब आपको मेरे साथ चलना है। प्रणाम करके उस केले के पौधे की जड़ निकाल लेनी है, कम से कम पाँच से छः इंच निकाल लीजिए। पाँच से छः इंच निकालने के पश्चात दोस्तों आपको क्या करना है कि उसको आपको जो है घर लाना है और घर लाने के पश्चात उसको अच्छे से पानी से धो लीजिए पहले। धोने के पश्चात फिर आपको दोस्तों जो है उसको हल्दी के पानी में, जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच हल्दी, लेकिन दोस्तों ध्यान रखें हल्दी पाउडर नहीं होना चाहिए, गांठ वाली हल्दी होनी चाहिए, जो साबुत हल्दी होती है ना उसको पीस लेना अच्छे से, ठीक है। और पीसने के पश्चात फिर एक चम्मच हल्दी लें, उस देसी हल्दी को एक कटोरी पानी में डाल करके उस जड़ को डाल दें और रख दें कम से कम आधा घंटा, ठीक है। और उसके पश्चात फिर जो है दोस्तों आपको हल्दी वाले, हल्दी वाला पानी निकाल लेना है, ठीक है। और निकालने के पश्चात थोड़ा उसको जो है गंगा जल से धोना है। धोने के पश्चात आपको जो है अपने मंदिर में रख लेना है, उसको उसका पूजन करना है। भगवान विष्णु का पहले पूजन करना है, माता लक्ष्मी का, फिर उस जड़ का पूजन करना है, ठीक है। करने के पश्चात आपको जो है भगवान विष्णु का कोई सा भी मंत्र बोलना है, ठीक है। आप चाहें तो खाली ऐसे बोल सकते हैं, ओम बृहस्पति देवाय नमः, ओम बृहस्पति देवाय नमः, ठीक है। आप ऐसे भी बोल सकते हैं, ओम गुरुवे नमः, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आप ऐसे कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। और मंत्र आपको ज़्यादा नहीं, सात से इक्कीस बार बोलना है, ठीक है। और उनको सच्चे दिल से प्रार्थना करनी है, ठीक है। और जो है उनको प्रणाम करके और जो भी आपका कार्य है उसका नाम लेकर के आपको दोस्तों क्या करना, थोड़ी सी जड़ तोड़ लीजिए, थोड़ी सी, एक इंच से भी कम, और एक ताबीज लाइए पीतल चांदी तांबा की, उस ताबीज़ में, इस, उस ताबीज़ में आपको थोड़ी सी जड़ तोड़ करके उसमें भर लेना है और उस, उसको भरने के पश्चात गले में धारण कर लेना है, ठीक है। और धारण करने के पश्चात आप जिस भी कार्य के लिए जा रहे हैं दोस्तों, जैसे ही जाएंगे आपका हर कार्य सिद्ध हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिस भी काम के लिए आप जा रहे हैं सिद्ध हो जाएगा। और जो बाकी की जड़ है उसको मंदिर में ही रखे रहने दीजिए, पैसे की कमी कभी नहीं होगी घर में, घर में धन धान्य की कमी नहीं होगी, भंडारा की कमी नहीं होगी। और हाँ दोस्तों, भंडारा की धन की कमी कैसे नहीं होगी? जब आपको जो भी नकारात्मक ऊर्जा आ रही है आपके रास्ते में, जो आपको काम धंधे से दूर रख रही है, वो सब कुछ हट जाएगा और फिर आप दोस्तों काम करोगे, मेहनत करोगे, ठीक है दोस्तों, ठीक है। मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, कोई चमत्कार तो अचानक से होगा नहीं कि आपको घर बैठे बैठे दे जाए कोई। लेकिन दोस्तों यह आपको एक सकारात्मक ऊर्जा देती है, एक दैवीय शक्ति देती है, जिससे आपको एक उत्तम प्रकार की ऊर्जा मिलती है, एक अलौकिक शक्ति मिलती है ईश्वर की साइड से, जिसको आप प्राप्त करके अपने कार्य के लिए आगे जब जाते हैं तो आपको कोई भी जो भी नकारात्मक ऊर्जा है वह आपको रोक नहीं पाती है, ठीक है। और फिर दोस्तों आपके काम तेजी से होने लग जाते हैं, जितने कार्य होते हैं बिगड़े सब बनने लग जाते हैं, पढ़ाई का हो, घर का हो, मतलब पति पत्नी में अनबन हो, मतलब कैसी भी चीज़ हो, ठीक है दोस्तों। लेकिन दोस्तों आप हमेशा कोशिश करिए कि जब भी घर में कोई झगड़ा होता है तो दोस्तों आप जो हाइपर मत होइए, उसको संतुलन बनाने की कोशिश करिए, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको क्या करना है, जैसा मैंने कहा कि उस जड़ को आपको जो है थोड़ा सा ताबीज में भर करके धारण करने के पश्चात आप जिस भी काम के लिए जा रहे हैं उसको जो है निकल जाइए, आपका कार्य अवश्य सिद्ध होगा। और जो बाकी की जड़ है उसका पूजन करिए दोस्तों। और दोस्तों आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों। और दोस्तों एक बात और मैं बताऊं, और यदि आप इसका, जी हाँ दोस्तों, आप यदि इसका यानी कि केले के जड़ का यदि आप तिलक चंदन में मिला करके लगा करके जाते हैं तो दोस्तों आपसे सभी लोग वशीभूत रहेंगे, यानी प्रभावित रहेंगे। इतना चमत्कारी प्रभाव है। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों दोस्तों जो लोग दो लाख का तीन लाख का पुखराज रतन पहन करके लाभ ले रहे हैं, सकारात्मक ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं, घर की सभी सुख शांति को प्राप्त कर रहे हैं और घर की नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है ऐसी शक्तियों के घर में आगमन से। जी हाँ दोस्तों। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखें और अपना ध्यान रखें, ठीक है। और यह उपाय को करें, जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होगी, जितने भी संकट होंगे, सबका नाश होगा, आपका कार्य बनेगा। ठीक है दोस्तों, इस चीज़ का आप ध्यान रखें, बहुत अच्छा उपाय है। आप इस उपाय को करिए, लाभ आपको अवश्य मिलेगा। और दोस्तों आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी वीडियो पाने के लिए हम हमारे साथ बने रहें। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे केले के आयुर्वेदिक दिव्य फायदे के बारे में। धन्यवाद।